जब भी हमें कुछ हलका फुलका और हेल्दी खाने का मन करें तो सबसे पहले हमारे दिवाग में इडली का आता है आज मैं आपके लिए लेकाई हूँ रवा इंस्टेंट इडली इसको हमें बनाने में बहुत ही कम समय लगता है और इसको आप सांबर के साथ खा सकते हैं और अगर सांबर नहीं है तो आप इसे चछनी के साथ भी खा सकते हैं तो चलिए इसकी मज़िदार रैसे भी सुरू करते हैं इंस्टेंट रवा और सूजी इडली बनाने के लिए मैंने सबसे पहले ये सूजी लिए एक कप अब इसमें पतली सूजी भी ले सकते हैं उसके बद मैंने इसमें डालाए तीन चौथाई का घटी दही थोड़ा सा नमक स्वाधन उसार अब इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे इसको हम अच्छे से मिक्स करने के बाद इसको हम 30 मिनट तक ढखके रखेंगे ताकि इडली अच्छे से फर्मेंट हो जाए फिर हम इसका इडली का बैटर बनाएंगे